हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पुणे की Famous Mango Mastani की रेसिपी। पाँच मिनट में ये बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए अच्छे से पका हुआ मीठा आम। तो यहाँ पर दो बड़े साइज़ के मैंने आम लिए हैं, तो हमें इसे पहले कट कर लेना है। तो एक आम को काट कर मैं छोटे-छोटे पीसेस कर रही हूँ। छोटे-छोटे पीसेस इसके हम कट कर लेंगे। और जो दूसरा आम है रफली उसके बड़े-बड़े पीसेस कट कर ले रहे हैं। तो जो हमने रफली कट किए थे बड़े-बड़े पीसेस जो थे वो हम एक ग्राइंडर जार में ऐड कर देंगे और डाल देंगे यहाँ पर चीनी, जितनी मिठास पसंद हो। बर्फ़ ऐड कर देंगे और ठंडा दूध ऐड कर देंगे इसमें और अच्छे से इसे ब्लेंड कर लेना है। इसके बाद मैंने यहाँ पर एक गिलास लिया है। जो आम हमने छोटे टुकड़ों में काटे थे वो यहाँ पर थोड़ा सा ऐड कर देंगे। जो हमने शेक तैयार किया है वो थोड़ा यहाँ पर ऐड करना है। अब यहाँ पर हम डालेंगे एक स्कूप Vanilla ice cream का। फिर ऐड कर देंगे हम छोटे टुकड़ों में कटे हुए आम। इसके बाद ऐड कर देंगे चॉप किए हुए Dry fruits, tooti frooti. इसके बाद थोड़ा सा और हम शेक यहाँ पर ऐड करेंगे। पूरा भरना नहीं है, थोड़ा सा ऊपर से खाली रखना है। ऊपर से फिर से Vanilla ice cream ऐड कर देंगे। डाल देंगे छोटे टुकड़ों में कटे हुए आम, कटे हुए Dry fruits और tooti frooti से गार्निश कर देंगे। तो आप भी बनाइए और एंजॉय कीजिए।